प्रूट्स का चुनाव कर सकते हैं लेकिन केले का सेवन ना करें क्युंकि इसमेधिक मात्रा में कार्बोहाइडरेट होता है जिससे मुटापा बढ़ता है दूसरा दिन दूसरे दिन आप केवल हरी सब्जियों का ही सेवन करें चाहे तो आप इन्हीं सलाद बना कर खा सकते हैं या फिर इनका सेवन उबाल कर भी कर सकते हैं तीसरा दिन तीसरे दिन आप हरी सब्जियों के साथ फलों का ही सेवन कर सकते हैं इनके अलावा आप किसी और चीज का सेवन ना करें चोथा दिन चोथे दिन आप केवल अपने भूजन में जोग के आटे सेवनी रूटियों का ही सेवन करें यहों के आटे की रूटि का सेवन बिलकुल ना करें पांचवा दिन पांचवे दिन आप थोड़े से उबलेखवे चावल का सेवन करें और साथ ही दिन भर में कम से कम आठ टमाटरों अवश्य खाएं छेटवा दिन छेटवे दिन आप केवल सब्जियों से बने सूप का ही सेवन करें किम्तु अधिक भूख लगने पर आप लंच के समय थोड़े से राइस खा सकते हैं साथवे दिन साथवे दिन आप चावल के साथ कुछ फल एवं हरी सब्जियों को सेवन कर लीजे परंतु दिन भर भी पानी सूप और जूस पीते रहें आठ वा दिन इस दिन की शुरुआत आप सुभा की थोड़ी सी रन्नीं के बाद खाली प्रेट नीवो पानी पीकर करें या हो सके तो इसमें थोड़ा सा काला नमक एवं शेहर अवश्य मिला ले नववा दिन इस दिन आप 5-7 केलो के साथ 2-3 गिलास दूद पीकर कुछ समय पक्षाथ आप विजिटेबल सूप का सेवन भी कर सकते हैं दस्वादे इस दिन आप अपने घर का साधारन खाना खा सकते हैं परन्तु ये ध्यान रहे कि उस भोजन में अधिक वसा ना हो तो फ्रेंड्स ये थे दस दिनों में मोटा पागिटाने के सर लुपाए आप इसे जरूर प्राइ कीजए थास्वादे आप एंग। खंच अवर चनल झाप्रवाण टूल ठाप्स्ट्रवा च्ट्रीजद बढ़े बाएं